दिल्ले के मुख्यमंत्री और आमाद्मी पार्टी के राष्टिय सेयोजक अर्विन केजरिवाल जी को टीडी का नोटिस आया कि दो तारिक को उनसे पूश्टाश की जाएगी पूश्टाश के लिए पहले सीबी आई ने भी बुलाया था अर्विन केजरिवाल जी ने उनके सभी सवालों के जबाब दिये थे लिकने कल जिस तरह से एडी ने रात में नोटिस जारी किया वो इस बात को दर्सा रहा है कि सभी सवालों के जबाब देने के बावजूद भारतिय जनता पार्टी का जो गेंडरकी सरकार का जो आम आदमी पार्टी को खत्म करने का मिसन है वो अर्विन केजरिवाल जी को गिरफतार किये बगएर पूरा नहीं होने वाला और इसलिए हमारी सरकार बनने के बाद से ही अर्विन केजरिवाल को कैसे खत्म किया जाए आम आदमी पार्टी को कैसे खत्म किया जाए किसी ना किसी तरीके से सड्यंत्र चलता रहा और अब भारतिय जनता पार्टी के लोग एडी के माध्यम से उस गिरफतारी की तैयारी कर रहे है गिरफतारी क्यों करना चाहते है भारतिय जनता पार्टी के नेता जोर जोर से चिला रहे है कल से ही बोल रहे है कि सुप्रीम कोर्ट की अंदर मनिश सुदिया जी को ले करके जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है उनकी जमानत द्रस्त की गई है इसलिए अब रविंद के जिरिवाल गिरफतार होंगे कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ने जो टिपड़ी की है इसलिए अरविंद के जिरिवाल अब गिरफतार होंगे दिल्ली की अंदर जो तथा कथित फरजी घोटाला हुआ है इसलिए अर्विन के जिरिवाल गिरफ्तारों में मैं भारती जन्ता पार्टी के लोगों से कहना चाहता हूँ कि आज एडी ने संबन दिया है जब दिल्ली के अंदर 2014 में हमारी सरकार बनी देश के प्रधानमंतरी मानने नरेंद्र मोदी जी जब बने थे उसके बाद पहला प्रेम पत्र ले करके सिवियाई ने मुख्यमंतरी कार्याले पर छापा मारा था उस समय कौन सा तथा कथिस सराब गोटाला हुआ था जब सिवियाई ने मुख्यमंतरी के कार्याले पर छापा मारा था दिल्ली सरकार के सभी फाइलों को सुंगली कमेटी बना करके जब्त कर लिया गया था तीन महीने तक दिन रात जाच होई थी फाइलों की एक एक पन्ने को लेंस लगा करके छाना गया था उस समय कौन सा सराब गोटाला हुआ था सिवियाई ने जब मुख्यमंत्री के कार्याले पर छापा अमरा तो क्या निकला आम आदमी पार्टी खत्म नहीं हो गई सुंगलू कमेटी ने तीन महीने तक लगातार दिन रात बैट करके सिविल लाइन में एक एक फाइलों के एक एक लाइन को बढ़ा खंगाला उससे आम आदमी पार्टी खत्म नहीं हो गई दिल्ली के अंदर जब दुबारा ऐसा लगता था भारती जन्ता पार्टी को की एक बार लोगों ने गलती से आम आदमी पार्टी की सरकार बना दी सत्तर में से सरसट दे दिया दिसीज़े इत्फाक भारती जन्ता पार्टी के नेता कहते हैं इत्फाक है बाई चांस केजरिवाल को लोगों ने मुख्वंतरी बना दिया पाच साल हमने काम किया दुबारा पूरी एड़ी चोटी देश भर के सभी भारती जन्ता पार्टी के नेताओं ने सारी ताकत जोग दी जब इस बात का हंकार था उन्हों के पूरे देश के अंदर दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है भारती अन्ता पार्टी और देश के अंदर उत्तर अधक्षन पूरव पस्चेब उसका सामराजे का विस्तार हो रहा है दिल्ली के अंदर उनके नाप के नीचे दुबारा एलेक्षन हुआ और उस एलेक्षन में आठ सीट के बल दिल्ली के अंदर उनको नसीब हुई थी सत्तर में से 62 सीट अरविंदि के जरिवाल को दिल्ली के लोगों ने दिया और दिल्ली के अंदर दुबारा सरकार बढ़े दिल्ली के लोगों ने जब MCD की तरफ उनकी विदाई का जब कारवा बढ़ाया आप सब को इस बात का पता है क्या क्या सड्यन त्रकिया भारती जंता पार्टी ने MCD का मार्च पिछले साल मार्च के महिने में MCD का कारेकाल खत्म होने वाला था चुनाव आयोग ने प्रेस कॉन्फरेंस बुलाई कि MCD के चुनाव की घोफड़ा होनी है पत्रकार सभी पहुंचे वहाँ पर कि आज तिथी की घोफड़ा होगी आधा घंटे पहले चुनाव आयोग के पास प्रेम पत्र पहुंचता है और चुनाव आयोग को मजबूरन घोसित करना पड़ता है कि चुनाव को स्पोन कर दिया गया ऐसा कभी नहीं हुआ उसके बाद फिर क्या सड़यंतर हुआ कि दिल्ली के तीनो नगर निगम में दिल्ली की व्योस्था खराब हो रही थी इसलिए दिल्ली के नगर निगम का एकी करन करना है एकी करन के नाम पर उसका परिसीमन किया गया परिसीमन के बाद फिर टालते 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 सिवियाई ने मनिस सुदिया जी को बुलाया जेल से डेली लाइफ टेली कास्ट होता था गुजरात के चुनाओ जब हो रहे थे उस समय दिल्ली में MCD का चुनाओ गोसित किया गया और फिर भी प्रणाम क्या निकला दिल्ली के लोगों ने MCD से भाज़फा की बिदाई कर दो कई सारे लोग कहते हैं कि अरविन केजरिवाल से भारती जनता पार्टी को दर लगता है इसलिए सबसे ज़्यादा टार्गेटेड तरीके से विपक्ष के उपर हमले में सबसे ज़्यादा टार्गेटेड तरीके से आम आदमी पार्टी के उपर हमला किया जा रहा है सत्ता के अहंकार में समस्त सत्ता की एजंसियों का दुरुपयोग करके आमादमी पार्टी को खत्म करने की कोशिद हो रही है क्यों हो रही है क्योंकि मैंने कहा कि अगर मसला केवल सराब निती का होता तो मुख्यमंत्री कार्याले पे पहले छापा नहीं पड़ा होता सुंग्रू कमेटी ने फाइलों के एक एक लाइन को नहीं खंगाला होता नगर निगम का एक ही करण महीं होता चुनाव आयों को आदा गंटा पहले चुनाव की घोफणा के लिए बुलाई गई प्रेस कांफरेंस में चुनाव पुस्पोर्ण नहीं करना पड़ता दिल्ली के अंदर एक सो सतर से ज़्यादा हमारे विधायकों पहले मुकत्मा करके उनको तोड़ने की कोशिस हो क्या लेना देना इस सब चीजों का दोई चीज दिख रही है एक आम आदमी पार्टी इनके नाक के नीचे इस बात का चैलेंज दे रही है और मैं दावे के साथ कह रहा हूँ अरविंद केजरिवाल को भी गिरफतार आफ करना चाहते हो और आप गिरफतार करोगे आम आदमी पार्टी का हर नेता तिहार के जिल के अंदर अगर आप बंद कर दोगे तब भी आम आदमी पार्टी खत्म नहीं होगी राक से जो आग पएदा होती है उसका नाम है आम आदमी पार्टी आम आदमी पार्टी को खत्म करने की बहुत सारी कोशिसें आपने कर ली आज तक खत्म नहीं होई है जितनी बार आपने खत्म करने की कोशिस की है उतनी ताकत के साथ आम आदमी पार्टी खड़ी हुई है क्यों खड़ी हो रही है क्योंकि आम आदमी पार्टी अपने लिए नहीं काम कर रही है आम आदमी पार्टी देश के लोगों के लिए काम कर रही है देश के बच्चों के लिए काम कर रही है देश के भविस्य के लिए काम कर रही है और खास तोर से आपको जो इस बात का डर सता रहा है कि आम आदमी पार्टी के नेता तूट नहीं रहें विधायक विक नहीं रहें आपके व्रश्टा चार से लड़मे का पैमाना तो इतना ही है अजीत पवार NCP में थे तो AD छापी पड़ रहे थे उन्होंने SNCP छोड़ दी आपके सरकार जोईन कर लिया AD पता भूल गई है जीत पवार था अब AD को नहीं पता, CVI को नहीं पता, जीत पवार नाम का भी कोई आदमी है इस भारत के अंदर, उसका भी कोई नाम पता ठीकाना है भूल गई आपके लड़ाई इतने प्यों ठीकी है, इसलिए मेरा निवेदन है दिल्ली के लोगों से कहना चाहता हूँ आपके लिए ये सरकार दिल्ली के मुखमंतरी अर्विन के जरिवाल हर विपरीत परिस्थितियों में हम काम करते रहें और आगे भी काम करेंगे इनके हर ताना साही का मुकाबला भी करेंगे और दिल्ली के लिए काम को भी जारी रखेंगे जहां तक दर आम आदमी पार्टी से था, वो तो थाए लेकिन अब जिस तरह से लोगसभाज चुनाओं में भारती जनता पार्टी के निकम्मे पन का चारो तरफ, चारो तरफ से खबर आ रही है इभारती जनता पार्टी इस लोगसभाज चुनाओं में विदाई होने जा रही है धिरे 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 ये चक्रवी हुए और सिकंजा मुझे तो इस बात की समझ में नहीं आता है कि दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी अब फेल हो गई पीडी और सिवियाई के दम पे आप चुनाओं जीतना चाहते हो इतिहास में न कभी हुआ है न बर्तवान में हो सकता है और न भविस में कभी होने वाला है पीडी और सिवियाई से लोगों को आप परिसान कर सकते हो पराजित नहीं कर सकते जनता जब मन बना लेती है तो फिर उसके फैसले को कोई प्लट नहीं समता है आप एक एक करके विपक्ष के नेताओं को जिस तरह से क्राइस करने की कोशिस कर रहे हो अभी अभी में आते हुए ख़बर मिली कि लोगों को इलर्ट आ रहे है विपक्ष के नेताओं को यह भी आप चर्चनक बात है कि फोन है करने के लिए एपल के तरफ से इलर्ट आ रहे है और वो सारे इलर्ट जो है विपक्ष के नेताओं को यह आ रहे मतलब हैकरों को भी पता है कि कि किसका करना और किसका निकलना है तो इस विप्रित परिस्थितियों में आम आत्मी पार्टी पूरी मजबूती के साथ रड़ेगी मुकाबला करेगी हर कुर्बानी देगी इस डेस के लिए जो देने की जरूरत पड़ेगी लेकिन अपनी रड़ाई को हम जारी रखेंगे औ तो सबको आएगा वो तो सबको आएगा जब पार्टी को खतम करना है तो तो सबको आएगा स्टेट स्पॉंसर्ड है और सारे विपक्ष वाले हैं तो विपक्ष वाले स्टेट तो उनको हैक करनी रहा है तो सच्छा तत्ता पक्ष कर रहा है और वो दिखा रहा है एक हर चीज में ये चीज दिख रही है इतना डर इतना डर इतना डर कि आपने मतलब तारा साही की हर हदें पार कर दी है